Welcome back. एक बार आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ इंटर्नशिप के अगले पार्ट में। आज हम लोग आईपी एड्रेस का जो लास्ट थ्योरेटिकल पार्ट है उसे कंप्लीट करेंगे। इसके बाद आपका प्रैक्टिकल पार्ट शुरू हो जाएगा। तो देखते हैं, थोड़ा कम समय में हो जाए तो बहुत अच्छा लगेगा। तो इसमें अभी तक हम लोगों ने जो डिस्कस किया उसका पहला पार्ट में हम लोगों ने टेलीफोन नंबर क्या होता है वो हम लोगों ने डिस्कस किया था। जो टेलीफोन नंबर पूरी दुनिया में बांटे गए थे उसके आधार पर वो किस तरह से किसी एरिया में बांटे गए, कौन से सब एरिया था और फाइनली वो टेलीफोन एक्सचेंज में चला गया। तो इस प्रकार जो टेलीफोन नंबर था वो दो भागों में बटा था, फिक्स भाग और कस्टमर का पार्ट। फिक्स भाग से इस बात की मुझे जानकारी मिलती थी कि वो जो टेलीफोन नंबर है पर्टिकुलर किस एरिया में है और जो कस्टमर का सीरियल नंबर है वो कस्टमर का एक्चुअल टेलीफोन नंबर को रिप्रेजेंट करता था। इसमें हम लोग इस बात पे भी डिस्कस किया था कि जो पहला नंबर होता है और लास्ट नंबर होता है हम देते नहीं है। इसी आधार पे टेलीफोन नंबर का जो नया स्वरूप है इसको हम लोग आईपी एड्रेस कहते हैं। इस बारे में मैंने आपको दो तीन महत्वपूर्ण बातें बताई। पहली बात ये बताई कि 2005 से पहले केवल एक शब्द हम लोगों को सुनने को मिलता था, केवल आईपी एड्रेस। लेकिन जैसे ही हमें रियलाइज हुआ कि आने वाला समय इंटरनेट का जमाना होगा, हमारे पास हर एक डिवाइसों को मुझे इंटरनेट से जोड़ना पड़ेगा, तो हर एक डिवाइस पे मुझे आईपी एड्रेस देने की जरूरत पड़ेगी। तो टेलीफोन नंबर का जो नया स्वरूप यानी जिसे आईपी एड्रेस कहते हैं, 2005 में एक नए आईपी एड्रेस का इम्प्लीमेंटेशन शुरू हुआ। तो जो पुराना जो स्टैंडर्ड आईपी था उसको हम लोग आईपीवी फोर कहते रहे और नए वाले को हम लोगों ने आईपीवी सिक्स कह दिया। और दिसंबर 2025 तक पूरी संभावना है कि आने वाले समय में जो नया आईपी एड्रेस है वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा और पुराना जो टेलीफोन नंबर है या जो पुराने आईपी वो खत्म हो जाएंगे। फिलहाल इस इन सब चीज़ों के बावजूद भी अभी भी जो हमारा दुनिया का जो इंटरनेट है वो अभी भी हमारा वो पुराने आईपी एड्रेस पे ही चल रहा है। अगर आपसे पूछा जाए कि ट्रेडिशनल या इफेक्टिव आईपी एड्रेस क्या है तो आप कह सकते हैं ओल्ड आईपी एड्रेस, जो आपका स्टैंडर्ड आईपी एड्रेस है। ठीक है, इसमें हम लोगों ने आईपी एड्रेस को कल हम लोगों ने बेसिक पार्ट एक तय किया, उसमें दो चार सवाल होते हैं वो कैसे कैलकुलेट की जाती हैं, उसमें हम लोगों ने कैलकुलेशन किया था। तो इसके लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया था कि कोई भी आईपी एड्रेस हो तो उसमें क्या क्या पूछा जाएगा। यहाँ पे एक one ninety two one six eight five dot four slash twenty four, ठीक है, ये जो आईपी एड्रेस है इसमें तो ये दो भागों में बटेगा, फिक्स भाग और कस्टमर वाला पार्ट बटेगा। ठीक है, तो इसमें हमें जो चीज सवाल निकालने के लिए कहा गया था, पहला सवाल निकालना था नेटवर्क आईडी, आप लोगों ने बहुत अच्छे से कल कैलकुलेट किया जो मुझे याद है। दूसरा आप लोगों ने ब्रॉडकास्ट आईडी भी निकाला और तीसरा आप लोगों ने इसमें आईपी रेंज या इसको हम लोग पूल भी कहते हैं, आईपी पूल। और चौथा जो आप लोगों ने निकाला सबनेट मास्क, ठीक है ना, sorry number of IP, subnet हम निकालेंगे नंबर ऑफ आईपी, ठीक है। और जो हमारा लास्ट वाला है आपका पोर्शन जो ई है, इसको बोलते हैं network ID, broadcast ID, IP range और नंबर ऑफ सबनेट मास्क। आज हम इसको सबनेट मास्क निकाल कर हम इस चीज़ को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो ये आ, मैं रिपीट कर देता हूँ ताकि आप अगर थोड़ा बहुत और अच्छे से कॉन्फिडेंस में आ जाएगा। तो अगर आपको नेटवर्क आईडी निकालना है तो सीधी सी बात है, यहाँ पे जो संख्या लिखी होती है इससे मुझे इस बात की जानकारी मिल जाती है कि ये जो आईपी एड्रेस लिखा है इसका लेफ्ट हैंड साइड से कितना भाग फिक्स है, ठीक है ना, वो हम फाइंड आउट कर पाते हैं। तो फिक्स हुआ ये 24 है, टोटल 32 बिट्स का है, तो ये पहला आठ बिट फिक्स होगा, दूसरा आठ फिक्स होगा, तो उस हिसाब से तीसरा भी फिक्स होगा। उस हिसाब से अगर हम बात करें तो नेटवर्क आईडी 192 फिक्स हो गया, 168 फिक्स हो गया, 5 फिक्स हो गया। लास्ट वाले में सारी गिनती शुरू होगी, सभी बिट जीरो होंगे, तो this is a zero slash twenty four, ये आप लोगों ने कैलकुलेट कर चुके थे। ब्रॉडकास्ट आईडी के बारे में अगर हम बात करें तो उसी तरह से पहला फिक्स हो गया, दूसरा फिक्स हो गया, फाइव हो गया, और all bits are the one, this is the two five five slash twenty four हो गया। तीसरा जो हमारे पास में आईपी रेंज, ठीक है ना, या पूल, जो आईपी रेंज है या आईपी पूल है, अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें जो पहला आईपी है one ninety two one six eight five dot one से शुरू होगा और लास्ट से एक पहले तक हम जाएंगे, ठीक है। और नंबर ऑफ आईपी की बात करें तो यहाँ वाले केस में तो सीधा सीधा आपको दिखता है नंबर ऑफ आईपी जो है, अगर हम कैलकुलेट करें यहाँ पर सीधा सीधा दिखता है कि जो नंबर ऑफ आईपी है वो आपका 254 है। बट we are engineer, हम सब इंजीनियर हैं, तो इस तरह से हमें कोई चीज़ देख के नहीं निकालना जाता, हम लोग हर चीज़ को कैलकुलेट करके ही निकालते हैं। तो कैलकुलेशन की कंडीशन में अगर नंबर ऑफ आईपी को निकालना होगा तो कैसे निकलेगा वो भी आप देख सकते हो। ये चीज़ आपको जनरल बता रहा हूँ, तो आप कैसे निकालेंगे, सीधी सी बात है। ये टोटल हमारे पास में कितने रहे, थर्टी टू बीट से, ठीक है, उसमें से फिक्स वाला कितना आठ, यानी कस्टमर वाला बीट बचा वो बचा टू की पावर, सॉरी है ट्वेंटी फोर है ना, ट्वेंटी फोर, तो आठ बीट बचे। तो जो आपकी बाइनरी बिट आएगी वो आएगी टोटल जो बचे हुए हैं जो वेरिएबल है टू की पावर एट हो जाएगा, और इसको कैलकुलेट करेंगे तो टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। इसमें क्या होता है कि ये जो जीरो वाला है और टू सौ पचपन वाला भी कैलकुलेशन में इंक्लूड होता है, इसको माइनस कर देते हैं तो आपको आ जाता है टू फिफ्टी फोर। तो इस तरह से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारी पुरानी थी। अब हम बात करेंगे सबनेट मास्क के बारे में। ये जो सबनेट मास्क है ये क्या चीज है, इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो इसमें बहुत ही आसान है।
इंसान जो होता है जब आईपी एड्रेस लिखता है वो ऐसे लिखता है, लेकिन ये जो आईपी एड्रेस है वास्तव में कंप्यूटर में डाला जाता है। कंप्यूटर में डालने का मतलब मैं रियल कंप्यूटर के बारे में बात करूँ, ये मेरा रियल कंप्यूटर है, माई कंप्यूटर पे जाए, ओपन नेटवर्क शेयरिंग सेंटर पे जाता हूँ। ये मैं अपने रियल कंप्यूटर के बारे में बात कर रहा हूँ। मैं चेंज एडाप्टर सेटिंग में जाइए, आपके अपने कंप्यूटर में भी सेम व्यवस्था होगी, आप देख सकते हैं। जब इसमें जाएंगे, नेटवर्क के अंदर जाते हुए प्रॉपर्टीज में जाइए और फिर आप जब इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने एक पॉपअप स्क्रीन खुलेगी जिसपे इथरनेट प्रॉपर्टीज में आईपी एड्रेस के बारे में यहाँ पे क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टीज में जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो आईपी एड्रेस है, ये जब भी कंप्यूटर में, ये मेरे रियल कंप्यूटर के बारे में, इसमें पहला लाइन है आईपी एड्रेस, दूसरा है सबनेट मास्क, ठीक है। तो हमारा जो कंप्यूटर होता है उसको यहाँ पे, चूंकि एक्चुअली यहाँ पे जो आईपी एड्रेस है इसके साथ स्लैश होना चाहिए, लेकिन कंप्यूटर चूंकि समझ नहीं पाता, ना तो कंप्यूटर माइनस समझता है ना तो डिवीजन समझता है, वह तो प्लस समझता है और दूसरा आपका बाइनरी चीजों को समझता है। तो हम लोग उसी चीज का फायदा उठाते हैं। हम क्या करते हैं, अगली लाइन में क्योंकि ये चीजें नहीं लिखी जा सकती हमारे कंप्यूटर के अंदर, तो जो अगली लाइनें होती हैं वह एक पहचान बनाता है, एक जानकारी बनाता है, जिसकी मदद से हमारा कंप्यूटर जान जाता है कि ये जो आईपी एड्रेस लिखा है इसका कितना भाग फिक्स है, कितना भाग कस्टमर है। तो ये मास्क, मास्क के मतलब होता है एक पहचान, एक ऐसा पहचान जिसकी मदद से हमारा कंप्यूटर जान जाता है, समझ जाता है कि जो आईपी एड्रेस लिखा है इसका कितना भाग फिक्स है और कितना भाग कस्टमर का है। तो अब इसके हम दोबारा यहाँ पे आते हैं। अगर मैं इस सवाल में सबनेट मास्क, अब सबनेट मास्क का बाद में बतलाऊंगा, दोनों एक ही चीज है, मास्क और सबनेट अभी फिलहाल आप एक ही समझिए, ठीक है। मतलब इतना समझिए कि एक ऐसा पहचान है जिसकी मदद से हमारा कंप्यूटर जान पाएगा कि ये जो आईपी एड्रेस है इसका कितना भाग फिक्स है, कितना भाग कस्टमर है का है, ठीक है। तो ये स्लैश ट्वेंटी फोर है, इसका मतलब है कि लेफ्ट, हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से right hand twenty four fix है, ये इंसानों के लिए, ये जो लिखा है हमारे और आपके लिए है, ठीक है ना। लेकिन कंप्यूटर को पहचान के लिए मैं क्या करूंगा, इसको सबसे पहले यहाँ पे जो फिक्स पार्ट है 192, 168, ये तो फिक्स पार्ट हो गया। उसके बाद हमारा ये फोर आपका नंबर हो गया। तो मैं अगर मैं इसके वो बात करूं तो मैं क्या करूंगा, कम जितने फिक्स भाग हैं उन सबको वन कर दो, ठीक है ना, सबको वन कर दो तो आठों बीट वन हो गया, फिर आठों बीट वन हो गया। तो जब मैं इसको डेसिमल में लिखूंगा टू फाइव फाइव, आठों बीट जब वन हो जाए two five five and two five five, twenty four है तो, और लास्ट में जो बच गया जीरो, यानी जो फिक्स पार्ट है आप उसको वन करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड तक all bits are the one, ठीक है ना। तो उसको पूरा का पूरा उसकी जो डेसिमल वैल्यू, यानी कभी भी बीच में ज़ीरो नहीं आएगी। तो पहली चीज तो ये क्लियर हो गई कि मैं जो भी सबनेट मास्क जो होता है, मास्क कहिए या सबनेट मास्क कहिए, फिलहाल अभी अभी आप एक दो मिनट के लिए आप समझ लीजिए कि दोनों एक ही चीज है, ठीक है ना। ठीक है, ये एक आइडेंटिटी है, इसको कह सकते हो आइडेंटिटी है कि मेरी आइडेंटिटी कि मेरा जो है, जो कोई भी आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इसी डिवाइस है, वो इजीली आइडेंटिफाई कर सकता है, इजीली अंडरस्टैंड कर सकता है कि how many bits are fix, कितने बिट फिक्स हैं वो आइडेंटिफाई करता है, ठीक है। तो इसको हम सबनेट मास्क बोलते हैं, ठीक है। तो अभी आप फॉर एग्जाम्पल अगर आप मेरी बात को समझ रहे हैं तो मैं यहाँ पे सवाल लिखता हूँ ten dot ten dot ten dot ten slash sixteen लिखता हूँ। तो मैं पूछूँ इस सवाल का सबनेट मास्क कितना होगा, तो चैट में आप लिख लीजिए, आपकी अटेंडेंस भी लग जाएगी और मुझे समझ में भी आ जाएगा कि आप सही समझ रहे हैं या गलत। What is the subnet mask of the ten dot ten dot ten dot slash sixteen है, तो जो मैंने अभी बताया उसके हिसाब से लेफ्ट हैंड साइड से सोलह बिट वन हो जाएँगे, बाकी सारे जीरो हो जाएँगे। तो उस हिसाब से आपको क्या आंसर आएगा सबनेट मास्क, आप लिख के बताइए चैट में सभी लोग। सिक्सटीन है, अभिषेक सिक्सटीन है, अपर्णा का आंसर बिल्कुल राइट है, ऋतिक का आंसर राइट बिल्कुल सही पकड़ा। आप कहाँ गड़बड़ कर गए Abhishek? Are you getting my point? हाँ देख लीजिए, कंफ्यूज हो गए, ठीक है ना। बाकी सभी ने पकड़ा है, आप थोड़ा कंफ्यूज से क्यों हो गए? क्लियर हो गए, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सबनेट मास्क अगर मैं यहाँ पे एक काम करते हैं, इसी सवाल में अगर मैं पूछूँ ten dot ten dot ten dot ten slash twenty eight कर दूँ तो सबनेट मास्क क्या होगा, क्या आप लोग कैलकुलेट कर पाएँगे? सबनेट पूछ रहा हूँ अभी, बाकी आईपी एड्रेस सब निकालने के बाद वो हम कल के सेशन में एक बार और देख लेंगे ताकि आपको आसानी से याद हो जाए। तो कल मैं एक बार और कर लूँगा पंद्रह बीस मिनट में, लेकिन अभी आप कैलकुलेट कर पाएँगे? शुभम आनंद, ये नहीं, इस सवाल का जवाब देना है स्लैश ट्वेंटी एट का, क्या आप कर पाओगे? अब देखो इसका सबनेट निकालना, मैं अभी आपका नेटवर्क आईडी निकालने को बोल रहा हूँ, केवल सबनेट निकाल रहा हूँ। तो इसका मतलब है कि लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड तक how many bits are one, twenty eight bits are one, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पहले one two three four five six seven eight, ठीक है, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, ठीक है ना, ये सारे हो गए। ये आपका कितना हुआ, चौबीस हो गए। अब इसमें भी आठ बीट में से वन टू थ्री फोर, अट्ठाईस हो जाएँगे, बाकी सारे ज़ीरो हो जाएँगे। वन टोटल आठ का ग्रुप है। तो जब मैं सोल्यूशन लिखूँगा इसका, ठीक है, तो पहले वाले ग्रुप का टू फाइव फाइव हो जाएगा, दूसरे वाले ग्रुप का भी टू फाइव हो जाएगा, तीसरे वाले ग्रुप का भी टू फाइव फाइव हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको जब बाइनरी कन्वर्ट करोगे, बाइनरी को डेसिमल कन्वर्ट करोगे, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी? अब मुझे उम्मीद है कि आप लोग निकाल सकते हैं। ये होता है वन टू फोर एट, ठीक है ना। तो इसके बाद सिक्स ट्वेंटी पर आठ पंद्रह, यानी कि दो सौ पचपन में से आपको पंद्रह माइनस कर दोगे तो दो सौ चालीस आ जाएगा। आपको मेरी बात समझ में आई, हाँ या ना? पहले लिखिए, पहले आप लोग यस या नो लिखिए। All are getting how to calculate if slash twenty eight. Hrithik को तो समझ में आ गई, बाकी लोग भी बताएँ। क्लियर है ना, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? ठीक है, तो एक काम करो, इसमें इसी क्वेश्चन में अगर आपका स्लैश ए हो जाए ten dot ten dot ten dot ten, ठीक है, स्लैश आपका तीस हो जाए, ठीक है, तो क्या होगा? ये तो बहुत आसान है। चलिए आप इतना ही करिए, आज हम इतना ही रखते हैं, ठीक है। इसको हम कल और रिपीट करेंगे आपके क्लास ए बी सी डी और मास और सबनेट का डिफरेंस करते हुए। The last question for today कि आपने समझ पाए या नहीं, ten dot ten dot ten dot ten slash thirty का सबनेट मास्क क्या होगा? लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड तक thirty bits are one, remaining only जो आपका होगा केवल टू बिट्स होगा जो जीरो जीरो होंगे। उस हिसाब से कैलकुलेशन में क्या आंसर होगा प्लीज लिखिए चैट में। पहला ग्रुप का क्या होगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं, आठों बिट हो गया। दूसरे ग्रुप का टू फाइव फाइव, तीसरे ग्रुप का टू फाइव फाइव, और जो आपका लास्ट है इसमें थर्टी में से सिक्स बिट हो जाएँगे ना, चौबीस, एक दो तीन चार पाँच छः जीरो। तो इसकी बाइनरी क्या होगी, बाइनरी इसका डेसिमल क्या होगा, टू फाइव टू थ्री कम हो जाएगा। बहुत बढ़िया Hrithik, you are great, super, finally you calculate only. बाकियों को समझ में आया कि नहीं आया? देखो one two three four five six दो जीरो, ठीक है ना। तो ये पूरा आपका ये हो जाएगा टू फाइव टू थ्री, ठीक है। बाकियों को समझ में आ गया? हाँ या ना आंसर दे दो भाई, आज इतना ही रखते हैं, चलो बोर नहीं कर रहा मैं आज आपको, ठीक है। कर लीजिएगा, इस रिकॉर्डिंग शेयर मैं कर दूँगा। Thank for joining again tomorrow, कल हम उसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। छोड़ देता हूँ आज थोड़ी देर, ताकि ये क्यों ऐसी चीज है ना कि इसको अभी क्लास ए बी सी डी पे है तो अभी दो मिनट में कल आपको समझ में आ जाएगा और कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और मैं कराना नहीं था, लेकिन मुझे आपके कोर्स में मैं चाहता हूँ करा दूँ, लगे जब इतना किया तो ये भी करा ही देते हैं। जब आठ आ जाए तो कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, कल अगेन मिलते हैं। Have a nice day, thank for joining, bye bye.